नमस्कार दोस्तों, Tesla आज के दिन दुनिया की सबसे valuable car company है। इसकी market capitalisation one trillion dollars cross कर चुकी है। ये इतनी कीमती है कि यहां पर एक तरफ अगर मैं Tesla को रखूं और अगली दस मोस्ट valuable car companies को देखा जाए, Ford, Honda, Volkswagen, Toyota, BMW, इन सारी दस कंपनीज की कंबाइंड वैल्यूएशन Tesla के बराबर पहुंचती है। ऐसी क्या खास बात है Tesla में, क्या जादू किया है Elon Musk ने कि ये कंपनी इतनी कीमती बन गई? आइए आज के वीडियो में समझते हैं Tesla का business model.
The market value of Tesla, the manufacturer of high-end electric cars, has actually surpassed that of Ford and General Motors.
Time.
The electric vehicle maker stock speeding this year.
Musk's wealth skyrocketing thanks to a surge in Tesla shares, making him wealthier than Warren Buffett.
This summer, Tesla became the most valuable auto company in the world.
It's just become one of the most controversial names and one of the most watched names out there.
पहली नजर में देखकर आपको लगेगा कि अगर Tesla इतनी कीमती कंपनी है तो बहुत सारी गाड़ियां बिक रही होंगी Tesla की। ये बात सच नहीं है दोस्तों। हाँ, ये बात सच जरूर है कि Tesla ने इस साल जो गाड़ियां बेची हैं वो पिछले साल के कंपैरिजन में काफी ज्यादा थी, तो ग्रोथ अच्छी हो रही है। लेकिन अगर ओवरऑल आप कंपेयर करोगे कि Tesla ने दो हज़ार इक्कीस में कितनी गाड़ियां बेची या दो हज़ार इक्कीस खत्म होने तक कितनी गाड़ियां बिकेंगी Tesla की, तो वो एक मिलियन से भी कम है। यहां पर है सारी गाड़ियां जो सारी कंपनीज के द्वारा बिक रही हैं world wide seventy five million. Tesla around nine hundred thousand estimate किया जा रहा है इस साल बिकेंगी। तो ओवरऑल market शेयर Tesla का सिर्फ वन पॉइंट टू परसेंट है। इतना कम market शेयर, फिर भी इतनी ज्यादा वैल्यूएशन। आइए देखते हैं कौन से मेन प्रोडक्ट्स हैं जो Tesla के बिक रहे हैं, जहां से Tesla को पैसे मिलते हैं। गाड़ियों की बात करें तो मेनली चार मॉडल्स हैं Tesla के जो बहुत पॉपुलर हैं, model S, model three, model X और मॉडल वाई। इनमें से सबसे महंगी गाड़ी है model X, around ninety nine thousand dollar एक गाड़ी के लिए। उसके बाद है मॉडल एस नाइंटी थाउजेंड डॉलर, फिर मॉडल वाई फिफ्टी फाइव थाउजेंड डॉलर और model 3 Tesla की सबसे ज्यादा बिकने वाली गाड़ी, सबसे सस्ती गाड़ी भी है Tesla की एट फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर। India में जल्दी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि Tesla model 3 गाड़ी को इंट्रोड्यूस करेगी, लेकिन इंडिया में उसकी कॉस्ट होगी अराउंड सत्तर लाख रुपए, जो कि चीपेस्ट मॉडल होगा Tesla का। तो एक बात तो फॉर श्योर है कि Tesla की गाड़ियां हाई एंड लग्जरी कैटेगरी में आती हैं। और इस चार्ट को अगर आप देखोगे तो आपको पता लगेगा कि कौन सी गाड़ियां कितनी बिक रही हैं। आमतौर पर जो Tesla model x है और एस है वो दस हजार के करीब है और Tesla model 3 नब्बे हजार। ये चार्ट क्वार्टरली डिलीवरीज दिखा रहा है। अब एक गाड़ी को सेल करने पर कितना profit margin मिलता है Tesla को, इसका अंदाजा लगाने के लिए हम देख सकते हैं ऑटोमोटिव ग्रॉस profit margin, जो कि बेसिकली होता है कि ओवरऑल सेल्स कितनी हुई माइनस मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कितनी पड़ी। Tesla के लिए परसेंटेज है थर्टी पॉइंट फाइव परसेंट, जो कि काफी हाई profit margin में माना जाता है। पिछले सालों के कंपैरिजन में पहले Tesla का ये सत्ताईस परसेंट के अराउंड हुआ करता था, अब थर्टी परसेंट क्रॉस कर चुका है। बड़ी अच्छी ग्रोथ दिखी है इसमें भी। और अगर आप बाकी कार कंपनी से इसे कंपेयर करोगे तो ये ज्यादातर कंपनी से ज्यादा है।
BMW, Mercedes को भी इतना हाई profit margin नहीं मिल पाता है। ज्यादातर car companies का ये 15-20% की रेंज में ही रह जाता है। इनफैक्ट ये जो 30% से ज्यादा का profit margin है ये सिर्फ high end extreme luxury brands को मिल पाता है, जैसे कि पोर्शे कंपनी हो गई या फेरारी कंपनी हो गई। अब गाड़ियां बेचना Tesla के लिए एक मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू है। ज्यादातर पैसा जो Tesla कंपनी कमाती है इन कार सेल से ही आता है, लेकिन ये इकलौता सोर्स ऑफ रेवेन्यू नहीं है। और क्या सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू है इस कंपनी के लिए? मेनली तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है इसके सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू को। पहला है ऑटोमोटिव, जिसमें गाड़ियों की सेल करना आता है, लेकिन इसके अलावा सेल ऑफ रेगुलेटरी क्रेडिट्स भी इसी में काउंट किया जाता है। और ये सेल ऑफ रेगुलेटरी क्रेडिट्स क्या होता है इसे मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। इसके अलावा है सर्विसिंग, गाड़ियों की सर्विसिंग कराना भी एक सोर्स ऑफ रेवेन्यू है कंपनी के लिए। और तीसरा मेन सोर्स है एनर्जी का जो बिजनेस है Tesla का। शायद आप ऑलरेडी जानते होंगे कि Tesla कंपनी सिर्फ गाड़ियां नहीं बेचती है, ये एक सोलर रूफ भी बेचती है, पावर वॉल भी बेचती है। सोलर रूफ का कॉन्सेप्ट बड़ा सिंपल है, आपको अपने घर में सोलर पैनल्स लगवाने हैं, Tesla के लगवा सकते हो। पावर वॉल जो इनका प्रोडक्ट है वो भी रिन्यूएबल एनर्जी के पर्सपेक्टिव से बनाया गया है कि अगर आपके घर पे सोलर पैनल्स लगे होंगे और जब धूप नहीं निकली होगी अच्छी तो कहां से इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी, आपको एनर्जी स्टोर करने के लिए कोई जगह चाहिए, तो इनकी power wall energy storing device है। दिखने में ये वॉल कुछ ऐसी सी दिखती है। इसके अलावा Tesla का प्लान है कि एक इलेक्ट्रिक ट्रक भी निकाला जाए, साइबर ट्रक, इस पर ऑलरेडी काम चलने लग रहा है। और Tesla ये भी प्लान कर रही है कि एक लो कॉस्ट कार का मॉडल निकाला जाए फ्यूचर में। अभी इसका नाम इन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया है, जो पच्चीस हजार डॉलर तक कॉस्ट करेगा, तो मिडिल क्लास लोग भी अमेरिका में इसे अफोर्ड कर पाएंगे। अब इन सबको मिला मिलूकर जो टोटल रेवेन्यू है Tesla कंपनी का, साल 2020 में यह था अराउंड 32 बिलियन डॉलर्स, साल 2021 में एस्टिमेट किया जा रहा है अराउंड 45 बिलियन डॉलर्स। इस चार्ट में आप देख सकते हो इनके रेवेन्यू में कितनी ग्रोथ दिखी है। तो रेवेन्यू बेसिकली वो पैसा होता है जो कंपनी के पास आने लग रहा होता है, कंपनी जिस पैसे को कमा रही होती है। इसी चार्ट में आप फ्यूचर का भी प्रोजेक्शन देख सकते हो कि कितना एस्टिमेट किया जा रहा है Tesla कंपनी कमाएगी। और इसी में ही आप ब्रेकडाउन भी देख सकते हो, ये रेड कलर दिखाता है कि कितना पैसा गाड़ियों की सेल्स से आ रहा है, ऑटोमोटिव से आ रहा है। ऑरेंज कलर है ये एनर्जी के प्रोडक्ट्स बेचकर जो रेवेन्यू आने लग रहा है, Tesla सोलर रूफ और पावर वॉल जैसे प्रोडक्ट्स। और येलो कलर दिखाता है जो सर्विसिंग से रेवेन्यू आने लग रहा है। तो अराउंड 80% कंपनी का रेवेन्यू सिर्फ गाड़ियों की सेल से आता है। अब इसी चीज को अगर General Motors जैसी कंपनी से कंपेयर करें, General Motors का कितना रेवेन्यू आ रहा है, तो इस चार्ट में आप देख सकते हो कि Tesla अभी भी काफी पीछे है। रेवेन्यू जनरेशन के मामले में Tesla अभी तक उस लेवल पर नहीं पहुंची है जहां पर यह बाकी बड़ी car companies के साथ कंपीट कर पाए, लेकिन आप चार्ट को ग्रो होते हुए देख सकते हो तो बड़ी जल्दी कैचअप कर भी रही है Tesla. तो आने वाले कुछ सालों में हो सकता है कि Tesla General Motors और Ford जैसी कंपनीज को ओवरटेक कर ले। अब इंटरेस्टिंग चीज यह है दोस्तों कि Tesla जितने पैसे कमा रही है उससे ज्यादा पैसे वो स्पेंड करने लग रही है।
आप सोचोगे कि ये कैसे possible हो सकता है, profit margin तो काफी अच्छा था Tesla का, यानी एक गाड़ी को मैन्युफैक्चर करने में जितनी कॉस्ट लगती है उससे ज्यादा तो उसे प्रॉफिट मिल ही जाता है, थर्टी परसेंट का अच्छा profit margin था, तो कहां खर्च किए जा रहे हैं पैसे? इसका सिंपल आंसर है दोस्तों, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर। Tesla बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करने लग रही है रिसर्च करने पे और अच्छी टेक्नोलॉजीज को डेवलप करने पर। और एग्जैक्टली इसी रीजन से Tesla कंपनी कई सालों तक 2019 तक एक लॉस मेकिंग कंपनी रही थी। 2020 पहला साल था जब Tesla ने नेट प्रॉफिट कमाया। और इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज पता है क्या है दोस्तों, जहां एक तरफ बाकी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज काफी पैसा खर्च करती हैं एडवर्टाइजिंग में, मार्केटिंग में, गाड़ियों को प्रमोट करने में, वहीं दूसरी तरफ Tesla का एडवर्टाइजिंग स्पेंडिंग जीरो डॉलर्स है। जीरो डॉलर्स Tesla कोई पैसे नहीं खर्च करती एडवर्टाइज करने में अपनी गाड़ियों को। इस चार्ट को देखो जरा, बड़ा अच्छा कंपैरिजन दिखा रखा है कि अलग-अलग car companies कितना पैसा खर्च करती हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पर कार और एडवर्टाइजिंग में पर कार। Tesla के लिए एडवर्टाइजिंग स्पेंडिंग जीरो है, लेकिन research and development spending almost तीन गुना ज्यादा है बाकी car companies के कंपैरिजन में। आप शायद सोचोगे कि ये कैसे possible हो सकता है, एक कंपनी बिना एड्स दिए कैसे अपने प्रोडक्ट्स बेच सकती है। इसका सिंपल आंसर है Elon Musk की पॉपुलैरिटी। Elon Musk खुद से ही इतने पॉपुलर इंसान हैं कि वो एक ट्वीट करते हैं, वहां पर डोज कॉइन का प्राइस ऊपर नीचे हो जाता है। तो इमेजिन कर सकते हो इतने पॉपुलर इंसान को अपनी कंपनी की प्रमोशन के लिए कोई जरूरत नहीं है एडवर्टाइजिंग पर स्पेंड करने की। इतनी ज्यादा हाइप बिल्डअप हो रखी है Tesla के लिए कि ऑटोमेटिकली सारी मीडिया कंपनीज इसे कवरेज देती हैं। इतने ज्यादा एक्साइटिंग नए फीचर्स हैं इनकी गाड़ियों में, इतनी ज्यादा नई यूनिक चीजें ये प्रेजेंट करते हैं कि अपने आप ही लोग क्यूरियस होकर उसके बारे में सोशल मीडिया पर लिखते हैं, बात करते हैं और बाकी मीडिया कंपनीज अखबारों में छापती हैं, टीवी पर बात करती हैं, न्यूज चैनलों में इसकी। इस चीज को मार्केटिंग में कहा जाता है वर्ड ऑफ माउथ। अगर आपको एक चीज इतनी पसंद आई कि आप अपने दोस्तों को बताओ, फैमिली मेंबर्स को बताओ उसके बारे में, और उन्हें भी ये चीज इतनी पसंद आए वो अपने दोस्तों को बताए, इस चीज से एक चीज की प्रमोशन बढ़ सकती है। एक तरह से कह सकते हो कि मेरे यूट्यूब वीडियोस की प्रमोशन भी वर्ड ऑफ माउथ के थ्रू होती है। आपको पसंद आता है, आप अपने दोस्तों को बताते हो, अपने फैमिली मेंबर्स को बताते हो, वो इन वीडियोस को देखते हैं, उनसे आगे जाकर और लोग इन वीडियोस को देखते हैं और मुझे भी कोई एडवर्टाइजिंग में पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ती। इसके अलावा कई और ऐसी यूनिक चीजें हैं Tesla के बारे में जो इसे बाकी car companies के कंपैरिजन में काफी अनोखा बनाती हैं, स्पेशल बनाती है। एक और एग्जाम्पल है इस चीज का, इनका कार डीलरशिप मॉडल। बाकी car companies अक्सर कार डीलर्स के थ्रू अपनी गाड़ियों को बेचती हैं। यहां पर एक थर्ड पार्टी इन्वॉल्व होती है बीच में। आपने देखा होगा जब आप गाड़ी खरीदने जाते हो तो बीच में कोई ना कोई डीलरशिप इन्वॉल्व रहती है। Tesla ऐसा नहीं करती। Tesla से अगर आपको गाड़ी खरीदनी है, आप डायरेक्टली इनकी वेबसाइट पर जाकर ऑर्डर कर सकते हो या फिर इनके शोरूम में जाकर डायरेक्टली Tesla से ही गाड़ी खरीद सकते हो। इसकी वजह से मिडल मैन कोई नहीं है बीच में, कोई नेगोशिएशन करने का झंझट नहीं है और कमीशन में भी कोई पैसे वेस्ट नहीं हो रहे Tesla के लिए। इस मॉडल का डिसएडवांटेज ये है कि Tesla के लिए कॉस्ट बढ़ जाती है, उसे अपने डिलीवरी सेंटर्स खुद से खोलने पड़ते हैं, वहां पर स्टाफ को हायर करके रखना पड़ता है, मेंटेनेंस करवानी पड़ती है, उन्हें सिखाना पड़ता है, तो ये सारी कॉस्ट बाकी car companies को बेयर नहीं करनी पड़ती। लेकिन एडवांटेज ये है कि Tesla के पास पूरा टोटल कंट्रोल रहता है फ्रॉम स्टार्ट टू एंड। इसे आप कंपेयर कर सकते हो apple कंपनी से, apple भी यही करता है, ज्यादा से ज्यादा चीजों पर कंट्रोल रखने की कोशिश करता है apple, चाहे वो ऑपरेटिंग सिस्टम हो, सॉफ्टवेयर हो फोन का, या चिप मैन्युफैक्चरिंग हो। अब Tesla का ये डायरेक्ट सेल्स मेथड एक्चुअली कुछ यूएस की स्टेट्स में बैंड है, जैसे कि टेक्सास में। इस रीजन से Tesla कोई डायरेक्टली गाड़ी नहीं बेच सकती टेक्सास स्टेट के अंदर। टेक्सास में रहने वाले लोगों को बाकी स्टेट्स में जाकर ये खरीदनी पड़ती हैं गाड़ियां। एक और बड़ी खास बात है Tesla के बारे में, इनकी गीगा फैक्ट्रीज, बहुत बड़ी फैक्ट्रीज जो इन्होंने एस्टैब्लिश करी हैं economies of scale principle establish करने के लिए। इकोनॉमिक्स में कॉन्सेप्ट होता है इकोनॉमीज ऑफ स्केल, जितनी ज्यादा बड़े स्केल पर प्रोडक्शन करी जाती है किस चीज की, तो कॉस्ट पर आइटम कम हो जाती है। तो इलेक्ट्रिक गाड़ियों में काफी सालों तक प्रॉब्लम यह होती थी कि बैटरीज की कॉस्ट बहुत ज्यादा होती थी, तो Tesla ने गीगा फैक्ट्रीज का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया कि हम इतनी बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज बनाएंगे जहां पर हम अपनी गाड़ियों की बैटरीज की मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, जिससे कि इनकी कॉस्ट कम हो पाए। आज के दिन 6 गीगा फैक्ट्रीज एग्जिस्ट करती हैं दुनिया में, जिनमें से 4 अभी फंक्शनल हैं और 2 अंडर कंस्ट्रक्शन हैं। और इन सब के अलावा शायद सबसे बड़ी खास बात Tesla के बारे में यही है कि किन टेक्नोलॉजीज का ये इस्तेमाल करते हैं अपनी गाड़ियों में। जिस तरह की सेल्फ ड्राइविंग टेक्नोलॉजी इन्होंने इस्तेमाल करी है, शायद किसी भी गाड़ी में नहीं देखी गई है पहले। इनका ऑटो पायलट मोड, ऑलमोस्ट एक ड्राइवर बिना कुछ करे गाड़ी चला सकता है, गाड़ी खुद को ड्राइव कर सकती है। इनकी गाड़ियों में लगे safety features one of the best हैं दुनिया में, और दुनिया भर में इलेक्ट्रिक गाड़ियों को पॉपुलराइज करने का क्रेडिट Tesla को ही जाता है। 2 सालों में 15 गुना इंक्रीज आ चुका है इसके स्टॉक प्राइस में, यानी दिसंबर 2019 में अगर आप 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करते Tesla के स्टॉक में, तो आज के दिन उन 1 लाख रुपए की कीमत होती 15 लाख रुपए। और इतने सारे लोगों का Tesla के स्टॉक में इन्वेस्ट करना, यही रीजन है कि आज के दिन दुनिया में सबसे valuable car company बन गई है Tesla. लेकिन यहां पर इसका एक दूसरा पहलू भी है। कई लोगों का मानना है कि Tesla का स्टॉक आज के दिन ओवर वैल्यूड है। उन्हें लगता है कि इतनी valuable कंपनी ये होनी नहीं चाहिए अगर इसके रियलिस्टिकली यहां पर डेटा देखा जाए, स्टैटिस्टिक्स देखी जाए तो। क्या कारण है कि कुछ लोग मानते हैं कि Tesla ओवर वैल्यूड है? इन रीजंस को देखते हैं जरा। पहला है कि बाकी car companies ने भी electric vehicle के market में अपनी एंट्री मार ली है और Tesla का जो market शेयर है वो कम होने लग रहा है। साल 2020 में पहले 6 महीने में Tesla का जो electric vehicle registration थी टोटल जो हुई थी यूएस के अंदर, Tesla का उसमें market share 79% के आसपास था। लेकिन साल 2021 के पहले छह महीनों में यही market शेयर नीचे गिरकर 66% पर आ गया। दूसरी जो car companies हैं उनका market शेयर बढ़ने लग रहा है। ऑडी का market शेयर बढ़ के 3.3% तक हो गया, Ford का बढ़कर 5.2% तक हो गया, शेवरलेट का बढ़ गया। और इनमें से ऑलमोस्ट सारी कंपनीज ने अपने इलेक्ट्रिक कार्स के मॉडल्स इंट्रोड्यूस कर दिए हैं और कई केसेस में वो Tesla के मॉडल से काफी सस्ते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट रीजन है यहां पर रेगुलेटरी क्रेडिट्स। इसकी मैंने वीडियो में पहले बात करी थी। रेगुलेटरी क्रेडिट्स एक्चुअली में एक बहुत इंपॉर्टेंट जरिया है जिसकी मदद से Tesla आज के दिन प्रॉफिटेबल बन पा रहा है। Tesla के लिए ये एक रेवेन्यू सोर्स है। क्या होते हैं रेगुलेटरी क्रेडिट्स? असल में बात क्या है कि अमेरिका में एक पॉइंट या क्रेडिट सिस्टम बना रखा है। जो कंपनीज पॉल्यूशन नहीं फैलाती या फिर एक मिनिमम पॉल्यूशन एमिशन के स्टैंडर्ड को मीट करती है, यूएस गवर्नमेंट उन्हें क्रेडिट्स देगी या पॉइंट्स देगी। इन्हें रेगुलेटरी क्रेडिट्स कहा जाता है। अब कंपनीज के पास दो ऑप्शंस हैं, या तो वो ऐसी गाड़ियां मैन्युफैक्चर करें जो पॉल्यूशन नहीं फैलाती, या फिर अगर वो ऐसी गाड़ियां मैन्युफैक्चर कर रहे हैं जिनसे पॉल्यूशन आता है तो उन कंपनीज को रेगुलेटरी क्रेडिट्स खरीदने पड़ेंगे, या तो सरकार से या बाकी कंपनीज से। और Tesla को काफी सारे ये रेगुलेटरी क्रेडिट्स मिले हुए हैं क्योंकि वो इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाती है, सिर्फ कोई पोल्यूशन नहीं फैलता उनसे। तो ये जो बाकी car companies हैं इन्हें Tesla से ये रेगुलेटरी क्रेडिट्स खरीदने पड़ते हैं और ये Tesla को पैसे देती हैं उसके बदले, और यही एक बड़ा रेवेन्यू सोर्स है Tesla के लिए। 2020 की एनुअल रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ऑलमोस्ट 500 मिलियन डॉलर्स जो Tesla ने कमाए वो इन रेगुलेटरी क्रेडिट से ही आए हैं। इनफैक्ट अगर ये रेगुलेटरी क्रेडिट से पैसा नहीं आता Tesla के पास तो साल 2020 में Tesla एक प्रॉफिटेबल कंपनी नहीं होती, उस साल ये नेट लॉस में जाती। इस चार्ट में आप देख सकते हो कि Tesla के नेट प्रॉफिट्स पर कितना असर पड़ता अगर रेगुलेटरी क्रेडिट से आने वाला पैसा नहीं होता Tesla के पास। तो, तो कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि आने वाले कुछ सालों में ये रेवेन्यू सोर्स बचेगा ही नहीं Tesla के लिए, क्योंकि बाकी car companies भी अब और ज्यादा इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने लग जाएंगी और या फिर ऑलमोस्ट कंप्लीटली स्विच कर जाएंगी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में, तो रेगुलेटरी क्रेडिट्स खरीदने की उन्हें कोई जरूरत नहीं पड़ेगी Tesla से, और Tesla के लिए ये पैसा गया। अब आने वाले सालों में क्या Tesla एक सक्सेसफुल कंपनी बनी रहेगी या फेल हो जाएगी, ये तो अब टाइम ही बताएगा। लेकिन मैंने अपनी तरफ से आपको दोनों साइड्स बता दी हैं आर्ग्यूमेंट की। आपकी क्या राय है इसके बारे में, नीचे कमेंट्स में लिखकर बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।